हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम कक्षा नौवीं विज्ञान विषय में अध्याय एक के सारे एक एक नंबर के प्रश्नों की तैयारी कर लेंगे। अध्याय एक, हमारे आसपास के पदार्थ, इसके सारे जो वैकल्पिक प्रश्न हैं जिसमें सही विकल्प चुनिए, रिक्त स्थान, सत्य असत्य वाले सारे प्रश्न कर लेंगे। और इस अध्याय से कुल चार नंबर के एक एक नंबर वाले प्रश्न आएंगे, मतलब वैकल्पिक प्रश्न कुल चार नंबर के आने वाले हैं, इसलिए अध्याय बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इसके साथ ही विज्ञान विषय के बाकी के दो दो, तीन और चार नंबर के प्रश्नों की तैयारी भी हम करेंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं विज्ञान विषय की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं अध्याय एक की तैयारी। तो इसमें सबसे पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। तो सही विकल्प वाले जो प्रश्न हैं इसमें पहला है, पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है? पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है? तो इसका उत्तर होगा तीन। पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस। ठीक है, ठोस, द्रव और गैस, ये तीन अवस्थाएं होती है पदार्थ की। तो यहाँ प्रश्न हल करने के साथ ही हमें हर प्रश्न को समझ, समझना भी चाहिए, जिससे कि हम इसी प्रकार का यदि कुछ अलग प्रश्न आए तो भी हम आसानी से उसको कर लें। इसके बाद अगला है, पदार्थ की किस अवस्था में कणों के मध्य न्यूनतम रिक्त स्थान होता है? मतलब न्यूनतम मतलब बहुत कम रिक्त स्थान होता है, ऐसी कौन सी अवस्था है? तो वह अवस्था होती है ठोस। ठोस अवस्था में पदार्थ के कण सबसे अधिक पास पास होते हैं और उनके मध्य में न्यूनतम स्थान होता है, तो यहाँ आएगी ठोस अवस्था। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वह है, पदार्थ की किस अवस्था में किसी वस्तु का एक निश्चित आकार, स्पष्ट सीमा एवं नगण्य संपीड्यता होती है? तो किस अवस्था में किसी वस्तु का निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएं और नगण्य संपीड्यता होती है? तो इसका भी उत्तर आएगा ठोस, क्योंकि इसमें निश्चित आकार होता है और नगण्य संपीड्यता होती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सर्वाधिक विसरण गुण वाला पदार्थ है। तो सर्वाधिक विसरण गुण वाला पदार्थ होगा गैस, क्योंकि गैस के कण दूर दूर होते हैं और आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पे भी चले जाते हैं। इसके बाद जो अगला प्रश्न नंबर पांचवा है, पदार्थ की वह अवस्था जिसमें द्रव्य का आकार नहीं परंतु आयतन निश्चित होता है। आकार तो निश्चित नहीं लेकिन आयतन निश्चित होता है, वह कौन सी अवस्था होती है? तो इसका उत्तर आएगा द्रव। द्रव अवस्था में पदार्थ का आकार नहीं लेकिन आयतन तो निश्चित होता है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, न्यूनतम विसरण का गुण पाया जाता है।
न्यूनतम विसरण का गुण पाया जाता है। तो इसमें जो ऑप्शन दे रखे हैं वह है ठोस, द्रव, गैस या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका उत्तर आएगा ठोस। ठोस में न्यूनतम मतलब बहुत कम विसरण का गुण पाया जाता है क्योंकि ठोस के कण बहुत पास-पास होते हैं और इसका आकार निश्चित होता है। इसके बाद अगला है, गैसों के किस गुण के कारण उन्हें सिलेंडर में भर के रखा जा सकता है? गैसों के किस गुण के कारण उन्हें सिलेंडर में भरकर रखा जा सकता है? तो इसमें जो ऑप्शन दे रखे हुए हैं संपीड्यता, तरलता, विसरण या परासरण। तो इसका उत्तर आएगा संपीड्यता। गैसों के किस गुण के कारण उन्हें सिलेंडर में भर के रखा जा सकता है? तो वह गुण होता है संपीड्यता, क्योंकि यदि इसको ज़्यादा दबाव डालेंगे तो द्रव में परिवर्तित हो जाती है और इसको सिलेंडर में भर दिया जाता है। इसके बाद अगला है बर्फ का गलनांक है। बर्फ का गलनांक है तो इसका उत्तर आएगा दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन जो है बर्फ का गलनांक होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अधिक संपीड्य होता है। तो इसमें से अधिक संपीड्य क्या होता है? तो यहाँ है पत्थर, जल, ऑक्सीजन और रबर। तो यहाँ उत्तर आएगा ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन एक गैस है और गैसों में संपीड्यता का गुण अधिक पाया जाता है, तो यहाँ आएगा ऑक्सीजन। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वह है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला है, जिस न्यूनतम ताप पर ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है वह इसका कहलाता है। जिस न्यूनतम ताप पर ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है वह इसका कहलाता, तो वह इसका गलनांक कहलाता है। गलनांक कहलाता है, ठीक है। और यही गलनांक की परिभाषा भी हो गई। गलनांक किसे कहते हैं, यदि इस तरह का प्रश्न आता है तो हम लिखेंगे कि जिस न्यूनतम ताप पर ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है वह गलनांक होता है। तो इस प्रकार से भी हम लिख सकते हैं, याद भी कर सकते हैं। इसके बाद अगला है बर्फ का गलनांक। तो बर्फ का गलनांक होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन, दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। इसके बाद अगला है केल्विन का मात्रक है। तो केल्विन जो है ताप का मात्रक है, केल्विन ताप का मात्रक है। इसके बाद अगला है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को नाम से भी जाना जाता है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को नाम से भी जाना जाता है, तो इसे शुष्क बर्फ के नाम से जाना जाता है, शुष्क बर्फ के नाम से भी जाना जाता है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। इसके बाद अगला है पदार्थ की अवस्थाएं होती है, तो ये हमने ऊपर भी देखा था, पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस। इसके बाद अगला जो प्रश्न है वह है सही जोड़ी मिलाइए।
सही जोड़ी मिलाइए। तो इसमें जो कॉलम अ में दे रखे हैं वह है अत्यधिक संपीड्य पदार्थ की अवस्थाएँ, बर्फ का गलनांक, ड्राई आइस, ठीक है, ड्राई आइस मतलब शुष्क बर्फ है, जल का क्वथनांक और कॉलम बी में है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड होता है, तीन सौ तिहत्तर केल्विन, तीन गैस और दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। तो इसकी जोड़ी हम बनाएंगे। तो सबसे पहला जो है अत्यधिक संपीड्य, तो सबसे अधिक संपीड्य क्या होता है? तो इसका उत्तर आ जाएगा गैस। गैस जो है सबसे अधिक संपीड्य होती है। अब दूसरा है पदार्थ की अवस्था है, तो पदार्थ की अवस्थाएं होती है तीन। बर्फ का गलनांक, तो यह हमने ऊपर भी देखा था, जो बर्फ का गलनांक होता है वह होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। इसके बाद ड्राई आइस मतलब शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। इसके बाद है जल का क्वथनांक, तो जल का क्वथनांक होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन, ठीक है, जल का क्वथनांक होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तो इस प्रकार से जोड़ी बनेगी। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वह है सत्य असत्य लिखिए। तो यहाँ हमें सत्य और असत्य बताना है। इसमें पहला है गैसीय अवस्था में कणों की गति अनियमित और अत्यधिक तीव्र होती है। तो यह सत्य है या असत्य, यह हमें बताना। तो यह सत्य है, ठीक है, यहाँ हमें सत्य लिखना होगा। गैसीय अवस्था में कणों की गति अनियमित और अत्यधिक तीव्र होती है, तो यह कथन सत्य है। इसके बाद अगला जो है वाष्पीकरण एक सतह की परिघटना है, मतलब वाष्पीकरण एक सतह से संबंधित है, तो सतह से ही वाष्पीकरण होता है, यह सही कथन है, तो यहाँ आएगा सत्य। इसके बाद अगला है ऊर्ध्वपातन प्रक्रम में ठोस पदार्थ द्रव में परिवर्तित हुए बिना सीधे ही गैसीय अवस्था में आ जाता है, ठीक है। ऊर्ध्वपातन प्रक्रम में मतलब प्रक्रिया में ठोस पदार्थ द्रव में परिवर्तित हुए बिना, मतलब ठोस यदि कोई पदार्थ है तो द्रव में परिवर्तित नहीं होगा और सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है, ऐसा यह कथन क्या सत्य है? तो हाँ, यह कथन सत्य है, ठीक है। ऊर्ध्वपातन का मतलब ये होता है कि ठोस में परिवर्तित हुए बिना ही यदि कोई पदार्थ गैस में परिवर्तित हो जाता है तो हम कहते हैं कि ऊर्ध्वपातन हुआ है। इसके बाद अगला है सतह क्षेत्र बढ़ जाने पर वाष्पीकरण की दर कम हो जाती है। तो यह कथन असत्य है, क्योंकि सतह का क्षेत्र यदि बढ़ेगा तो वाष्पीकरण भी बढ़ेगा, ठीक है। सतह का क्षेत्र बढ़ेगा, सतह बढ़ जाएगी तो वाष्पीकरण जल्दी होगा, मतलब उसकी गति भी बढ़ जाएगी। इसके बाद है दाब बढ़ने और तापमान घटने से गैस द्रव में बदल सकती है। यदि उस पर अधिक दाब डालेंगे और तापमान को घटा देंगे तो यदि गैस है वो द्रव में बदल जाएगी, तो यह कथन सत्य है, वहाँ बदल जाएगी। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर पांचवा है जल का गलनांक केल्विन पैमाने पर कितना होता है?
जल का गलनांक केल्विन पैमाने पर कितना होता है? तो ये आएगा दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। इसके बाद है 300 केल्विन तापमान का डिग्री सेल्सियस में क्या मान होता है? तो 300 केल्विन का डिग्री सेल्सियस में यदि हमें मान निकालना है तो 300 केल्विन में केल्विन में से दो सौ तिहत्तर जो है हम घटा देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। सत्ताईस डिग्री सेल्सियस इसका उत्तर आएगा। इसके बाद अगला है जल का क्वथनांक कितना होता है? तो जल का क्वथनांक होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन या हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। इसके बाद है पदार्थ मुख्यतः किन अवस्थाओं में पाया जाता है? तो पदार्थ मुख्यतः तीन अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव और गैस। ठीक है, ठोस, द्रव और गैस। इसके बाद अगला है कमरे के ताप पर जल की अवस्था क्या होती है? तो कमरे के ताप पर जल द्रव अवस्था में पाया जाता है। इसके बाद अगला है दाब का मात्रक क्या है? तो दाब का मात्रक है पास्कल। दाब का मात्रक है पास्कल। इसके बाद अगला है विसरण को परिभाषित कीजिए। तो विसरण जो है इसमें पदार्थ के कण, विसरण में पदार्थ के कण उच्च सांद्रता से, ठीक है, उच्च सांद्रता से, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गति करते हैं, गति करते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से यह एक शब्द या वाक्य वाले उत्तर हैं। इसके बाद हम इसमें दो दो नंबर वाले प्रश्न भी तैयार करेंगे और हर अध्याय की हम संपूर्ण तैयारी करने वाले हैं, जिससे कि विज्ञान में आपके हंड्रेड में से हंड्रेड अंक आएँ। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।